मित्रों सोच कर तोड़ना रिष्टे किसी से तूटकर साक से पत्ते फिर हरे नहीं होते जैस्री कृष्ण बित्रों फिर एक बार बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे मेस राशी के मार्च महिने के प्रेम संबंद और बैभाईक संबंद के राशी फल की और अंत में उपाय की चर्चा भी करेंगे इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखें वह सुनें तभी आप मेस राशी वालों के प्रेम संबंद और बैभाईक संबं राशि में इस राशि में नाम उन्हारा से जान सकते यहुखन अपने नाम-राशि से आप पहले राशिसी बात करें कुम्ब राशी के स्वामी सनी हैं दसम भाव और एकादस भाव के स्वामी सनी का गोचर पूरे महने एकादस भाव में ही रहेगा बारवे भाव के स्वामी गुर्देव और भाग्य भाव के स्वामी हैं गुर्देव और बारवे भाव में ही मीन राशी में ही पूरे महने गो में ही गोचर हो जाएगा इससे पहले उनका गोचर में राश में रहेगा जो कि आपके सब्तम भाव के और दूसरे भाव के स्वामी है तो यहां पर कुछ इस तरह हैं कि ग्रह गोचर इस्थिति रहेगी और बुद्ध का गोचर भी देखते हैं जो कि तीसरे और शठे भाव क स्वामी है 16 मार्च से बो भी मेन राशी में जाएंगे और इससे पहले वो कुम्भ राशी में रहेंगे तो प्रेम समंधों के लिए मिला जुला महिना रहने वाला है मेस राशी वालों के लिए और मेस राशी वालों के लिए जो 15 मार्च तक का समय है वो ज्यादा बेहतर समय वाला है प्रेम समंधों में और 15 मार्च के बाद का जो समय है वहाँ पर भी रोमा चाप का बढ़ा रहेगा लेकिन छोटी छोटी बातों को लेकर बात भी बात भी हो सकते हैं तो इस बात का थ्यान रख कर आपको चलना होगा प्रेम समंधों में प्रेम समंधों में इस बात का बिस्रेश ध्यान रख कर चलना है क्योंकि सनी और सुर्र की यूती होगी एकादस भाव में और दृष्टी भी दोनों की पंचम भाव पर रहेगी तो आप में अहम भी बढ़ा रहेगा और क्रोध भी बढ़ सकता है बेरत के बाद भी बढ़ सकते हैं इस बात का ध्यान रखे लेकिन फिर भी अगर हम कुल मिलाकर देखें तो प्रेम समंदों में 15 मार्स तक का समय जो है वो बहतर परणाम दिखाएगा और अगर आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ किसी भी तरहें का कोई बात भी बात चल रहा है तो उसे दूर करने का प्रयास भी आप कर सकते हैं और वो प्रयास भी आपका सफल हो सकता है हालांकि सब्तम भाव के स्वामी सुक्र का जो गोचर है वो बारा मार्स से आपकी राशी में आएगा लेकिन वहाँ पर राहो का गोचर भी है तो अगर हम देखें तो प्रेम समंदों में रोमांस रहने वाला है अगर आपके पुराने प्रेम समंद हैं तो ये महिना रोमांटिक रहने वाला है आपकी मुलाकाते भी हो सकती है और रोमांस भी जादा हो सकता है नए प्रेम समंद है पूरे महिने रोमांटिक बाते होती ही रहेंगी और रोमांस से भरा महिना रहेगा और बारा मार्स तक मेस राशी में सुक्र का गोचर होगा और इससे पहले वो मेन राशी में रहेंगे वहाँ पर उच्च के होकर गोचर करेंगे गुरू के साथ उती करेंगे तो यहाँ पर अगर हम देखें तो कुल मिलाकर पूरे महने की जो ग्रह गोचर इस्तिती है तो प्रेम समंधों के लिए मेहना रोमांटिक बहुत रहेगा लेकिन छोटे मोठी बातों को लेकर बेरत के बाद बिवाद भी खड़े हो सकते हैं बाड़ी पर सही मवश्यी रखना होगा क्योंकि आपके रासी स्वामी जो मंगल है वो अश्टम भाव के स्वामी भी है और उनका बाड़ी के भाव में 13 मार्स तक गोचर है तो यहां पर आपकी बाड़ी में उगरता देखने को मिल सकती है और उसके बाद उनका गोचर मिथुन में होगा तीसरे भाव में होगा हलां कि मंगल के तीसरे भाव में गोचर के परणाम अच्छे होते हैं लेकिन ज़्यादा उस साह में आकर आप कोई नो कोई ऐसी बाते कर सकते हैं जिससे बात भी बात देखने को मिल सकता है तो थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे प्रेम समंधों में ना तो गलत फहमिया बढ़ने देनी हैं ना बात भी बात करना है क्योंकि राहो आपके प्रतंभाव में हैं तो गलत फहमिया भी बढ़ सकती हैं और ना ही आपने करूद करना है अगर आप इन बातों पर नियंतरा रखेंगे तो आप देखेंगे कि प्रेम समंधों में काफी अच्छे प्रडाम देखने को मिलेंगे क्योंकि रोमांटिक महिना है, रोमांस रहेगा, मुलाकाते रहेंगी और नए हो या पुराने हो प्रेम समंद्ध अच्छे ही रहने वाले हैं अगर आप सिंगल है साथी की तलास में हैं किसी से मित्रता करना चाहते हैं या फिर मित्रत समंद्धों को प्रेम समंद्धों में बदलना चाहते हैं पर जाना चाहते हैं मुलाकात करना चाहते हैं तो वहांपर आपके लिए 13 मार्स 31 मार्स तक का समय ज्यादा तरम दिखाएगा और अगर आपका कोई बात विवाद चल रहा है अपने प्रेमी प्रेमगा के साथ तो वहाँ पर अगर आप बाद विवास समाप्त करना चाहते हैं तो वहाँ पर पूरा महिना अच्छा है लेकिन 15 मार्स तक का समय वहाँ पर ज्यादा बहतर है वहाँ पर आपको आसानी से सफलता मिल सकती है और जो सिंगल लोगों की बात अभी मैंने की थी अगर वो परस्ताओ देना चाहते हैं तो उनके लिए जो समय है वो 13 मार्स से ज़्यादा बहतर समय रहेगा हलांकि पूरा महिना अच्छा है आप ध्यान रखें लेकिन 13 मार्स से क्या है कि तीसरे भाव में आपके राशी स्वामी का गोचर है तो यहां पर आपको आसानी से सफलता मिल सकती है लेकिन अगर हम देखें तो पूरा महिना आपके लिए अच्छा ही रहने वाला है प्रस्ताओ तो आप पूरे महिने दे सकते हैं और अगर आप करोद पर नियत्रा रखेंगे तो आपका प्रस्ताओ स्विकार भी किया जाएगा तो साथी की तलास में सराशी वालों की मार्च के महिने में पूरी होती हुई दिख रही है और अगर बात बिवाद चल रहा है कोई नो कांटेक्स सुचेशन चल रही है तो उसे भी दूर करने का प्रयासा आप कर सकते हैं और उसके लिए जैसा मैंने आपको बताया है कि 15 माज तक का समय ज़्यादा बहतर है तो वहाँ पर आपको ज़्यादा अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे यानि आपका साथी आसानी से मान सकता है और जिन बातों को लेकर कोई छोटे मोटे बात बिवाद हुए है उन बातों को इस प्रश्टा से सुल जाएंगे तो बाते बन जाएंगी और आपका साथी दुबारा से संबंधों में आ जाएगा और प्रेम संबंधों को अगर विवा संबंधों में बदलना चाहते हैं तो वहाँ पर ज़्यादा प्रयास करने की आवश्यक्ता होगी तभी आपको सफलता मिलेगी वहाँ पर आसानी से सफलता मार्च के महने में मिलती हुई नहीं दिख रही है और अपने बात बिवाद में तीसरे बिक्त की एंट्री ना दें इस बात का भी थोड़ा सा ध्यान रख कर चलें और अगर आपका साथी मेश राशी का है और आपका सिंग राशी का है और धनु राशी का है तो आपको प्रेम समंदों में ज़्यादा अच्छे परणाम देखने को मिलेंगे और आपके साथी के साथ मधूरता भी ज़्यादा रहेगी चलिए बेवाइक समंदों की बात करते हैं तो सब्तमभाव के स्वामी सुक्र है और सुक्र का जो गोचर है वो 12 मार्स से में इस राशी में ही हो जाएगा इससे पहले मीन में रहेंगे तो यहाँ पर बेवाइक समंदों में भी मिले जुले परणाम देखने को मिलेंगे आपके साथी के साथ रोमांस पढ़ा रहेगा 12 मार्स तक का समय आप अपने साथी के साथ समय भी बिताएंगे रोमांस भी रहेगा और अगर कोई बात विवाद चल रहे हैं तो वो भी समाप्त होंगे और 12 मार्स से जब गो राहू के साथ यतुवी करेंगे आपकी राशी में तो संबंध और भी मजबूत होंगे और आप दोनों के संबंधों में और भी रोमांस बढ़ेगा यानि पूरा महिना रोमांटिक रहने वाला है बैभाईक संबंधों में आपको अच्छे प्रणाम मिलने वाले हैं जीवन साथी के साथ समय भी बिताएंगे और कहीं गुमने फिरने का प्लान कर सकते हैं या जा सकते हैं वहाँ पर संबंध भी मधूर होंगे और ये महिना आपके संबंधों को मजबूत करता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन आप ध्यान रखें केतु का गोचर भी सबतमभाव में है तो अगर आप छोटी-छोटी बातों को बढ़ा करेंगे या आप अपने जीवन साथी के साथ सच्चे नहीं है इमानदार नहीं है विबास से अलग कोई संबंध है तो फिर वहाँ पर बात बिबात देखने को मिल सकते हैं इसलिए बैभाईक समंदों में इस बात का ध्यान रख कर चलें कि आपने जीवन साथी के साथ इमानदार रहें और जीवन साथी की छोटी-छोटी बातों को बढ़ा ना करें और उसकी बातों को सुनने का प्रियास भी आप करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा और अगर कोई बात बिबात हैं तो वो आपके समाप्थ हो जाएंगे सोते ही और अगर नहीं समाप्थ होते हैं तो 12 मार्ज-31 मार्ज के बीच का समय जो है अच्छा है वहाँ पर आप प्रियास करें आपके बाद विवास समाप्थ हो सकते हैं और आपको जीवन साथी के साथ संबंधों में दुबारा से आप देखेंगे कि आपकी मधुरता होती हुई दिखेगी तो वैभाईक समंदों में अच्छे परणाम ही मिलने वाले हैं और जीवन साथी के साथ संबंधों में काफी मधुरता भी देखने को मिलेगी और प्रेम समंद और वैभाईक समंद के लिए मेस राशी वालों के लिए महिना अच्छा ही रहने वाला है उपाई की बात करें मंगल बार वाले दिन हनुमान चालिसा का पार्ट करें हनुमान जी की पूजा उपाशना करें आपको बहुत अच्छे पड़ाम देखने को मिलेंगे और अगर ये नहीं कर सकते हैं तो रवाल वाले दिन सुर्य भगवान को तावे की लोटे से जलर पित करें रोजाना करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा और अगर रोजाना नहीं कर सकते हैं तो कम से कर रववार को वर्षी करें और रववार को हिस्री आदित रदेस्तोत का पार्ट भी करें या सुनें तो इससे भी आपको काफी लाब देखने को मिलेगा तो ये उपाय आप कर लें, मित्रो निश्चित ही आपको लाब मिलेगा तो मित्रो आज मैंने आपसे मेश राशीवालों के मार्च मेनिय के प्रेम संबंद और वैभाइक संबंद के राशीफल के बारे में कुछ चर्चा की ये राशिफल सामानी राशिफल है सभी जात्कों पर पूर्णुप से प्रभावी होगा ऐसा संभब नहीं है क्योंकि आपकी जनकुनली पर भी बहुत कुछ निभा करता है आप सभी स्वस्त रहें आईश्मान रहें धन्वान रहें ऐसी मेरी श्री कुछन भगवान से प्रार्थना है जै श्री कुछन